नमस्कार दोस्तों, आज हम व्यायामः सर्वदा पथ्यः इस चैप्टर के केवल प्रश्न उत्तरों की चर्चा करने वाले हैं। हमने चैप्टर के ऊपर डिस्कस किया है, आप 10th class chapter playlist में जाओगे तो आपको वहाँ सब कुछ मिल जाएगा, चैप्टर के रिलेटेड question answer हो या सब कुछ। अभी हम एक एक चैप्टर question answer के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन वन, एक पदेन उत्तरम लिखत। तो आपको यहाँ वन वर्ड में आंसर देना है। तो क्या है पहला क्वेश्चन, परमम आरोग्यम कस्मात् उपजायते, मतलब श्रेष्ठ आरोग्य, सबसे अच्छा आरोग्य, हेल्दी लाइफ किससे निर्माण होती है? उपजायते मतलब निर्माण होना, क्रिएट होना। तो व्यायामात, ये सब कुछ जो हेल्दी लाइफ जो है ये व्यायाम से ही बनती है। दूसरा क्वेश्चन, कस्य मांसम स्थिरी भवति, मतलब किसका मांस स्थिर होता है? स्थिर होता है मतलब मजबूत होता है, मतलब किसकी मसल्स मजबूत होते हैं? तो जो व्यायामाभिरतस्य, जो व्यायाम में बिजी है, अभिरत है, लगा हुआ है, जो हर रोज व्यायाम करता है, उसके मसल्स मजबूत होते हैं। नेक्स्ट, सदा कह पथ्यः, हमेशा क्या पथ्य है, क्या करना चाहिए, क्या कल्याणकारक है? तो है व्यायाम, व्यायाम ही कल्याणकारक है, व्यायाम ही अच्छा है करने जैसा। नेक्स्ट, कई ही पुंभिः सर्वेषु ऋतुषु व्यायामः कर्तव्यः। कई ही पुंभिः, पुंभिः मतलब इंसानों द्वारा, कौन सी इंसानों द्वारा सभी ऋतुओं में, सभी सीजन्स में व्यायाम करना चाहिए। आत्महितैषी भी, जो खुद का हित चाहते हैं उन्हें हर सीजन में मतलब हर रोज व्यायाम करना चाहिए। नेक्स्ट, व्यायाम स्विन्न गात्रस्य समीपं केन उपसर्पन्ति। व्यायाम स्विन्न गात्रस्य मतलब व्यायाम करने से जिनका शरीर पूरा पसीने से लथपथ हो चुका है, इसका मतलब क्या होता है कि जो हर रोज व्यायाम करता है और मेहनत करता है उसके समीप, उसके नज़दीक क्या नहीं जाता है, तो व्याधयः, एक भी बीमारी उनके पास नहीं जाती है जो हर रोज व्यायाम करते हैं। क्वेश्चन टू, पूर्ण वाक्येन उत्तरत, तो आपको यह पूरे सेंटेंस में आंसर देना है। क्वेश्चन वन, कीदृशं कर्म व्यायाम संगीतम कथ्यते, मतलब कैसा काम व्यायाम कहा जाता है, तो उसका उत्तर क्या है, शरीर आयास जननम कर्म व्यायाम संगीतम कथ्यते। शरीर आयास जननम मतलब शरीर के द्वारा जो मेहनत परिश्रम की जाती है वह जो कर्म है, मतलब हाथ पैर हिलाना, दौड़ना, एक्सरसाइज करना, ये जो कर्म है उसे ही व्यायाम कहा जाता है। नेक्स्ट, व्यायामात् किम किम उपजायते, व्यायाम से क्या क्या निर्माण होता है, क्या क्या उत्पन्न होता है, तो व्यायामात् श्रम क्लम पिपासा उष्ण शीतादीनां सहिष्णुता आरोग्यम च उपजायते। व्यायाम करने से क्या क्या निर्माण होता है, एक श्रम क्लम पिपासा मतलब श्रम, मेहनत करने के बाद जो थकान होती है उसे सहन करने की शक्ति निर्माण होती है। पिपासा, यदि प्यास लगती है तो उसे सहन करने की शक्ति निर्माण होती है।
उष्ण शीत आदि ना, मतलब गर्मी सहन करने की शक्ति निर्माण होती है, ठंडी सहन करने की शक्ति निर्माण होती है। मतलब थोड़ी भी गर्मी लग जाती है तो बीमार नहीं होता जो हर रोज व्यायाम करता है, और जो बिल्कुल व्यायाम नहीं करता है उसे थोड़ी गर्मी लग जाए, थोड़ी ठंडी लग जाए, वो तुरंत बीमार हो जाता है। तो ये जो ठंड, गर्म, प्यास, मेहनत, जो परिश्रम है उसे सहन करने की शक्ति निर्माण होती है। सहिष्णुता मतलब उन्हें सहन करने की शक्ति निर्माण होती है। और आरोग्यम च उपजायते, आरोग्य एक अच्छी हेल्दी लाइफ निर्माण होती है। नेक्स्ट, जरा कस्य सकाशम सहसा न समधिरोहति। जरा मतलब बुढ़ापा, बुढ़ापा किसके पास, कस्य सकाशम मतलब किसके पास, सहसा मतलब अचानक, न समधिरोहति मतलब किसके पास अचानक खड़ा नहीं होता या किसके पास नहीं जाता है या किस पर अटैक नहीं करता है अचानक। तो किस पर अटैक नहीं करता है? यह व्यायामम करोति, जो व्यायाम करता है, जो एक्सरसाइज करता है, तस्य सकाशम उसके पास, सहसा अचानक जरा न समधिरोहति, उसके पास अचानक बुढ़ापा नहीं जाता है। मतलब जो हर रोज व्यायाम करता है वो जल्दी बूढ़ा नहीं होता है, और जो व्यायाम नहीं करते, वो खाते पीते सोते रहते, वो तुरंत बूढ़ा हो जाता है, वो आदमी तुरंत बुढ़ापे को प्राप्त हो जाता है। ऐसा यहाँ कहने का तात्पर्य है। नेक्स्ट, कस्य विरुद्धम अपि भोजनम परिपच्यते। कस्य किसका, ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसे विरुद्धम अपि भोजनम मतलब गलत खाना वो भी पच जाता है, मतलब वो पचा लेता है, उसे डाइजेस्ट कर लेता है, ऐसा कौन सा व्यक्ति है? तो उसका आंसर है व्यायामम कुर्वतः, जो हर रोज व्यायाम करता है, विरुद्धम अपि भोजनम परिपच्यते, जो गलत खाना भी पचा लेता है। क्योंकि कभी-कभी ऐसे हो जाता है जो बाहर का खाना खाता है वो तुरंत बीमार हो जाता है, और जो, जो मजबूत है वो पचा लेता है, उसे कुछ नहीं होता है, उसे कुछ विष बाधा या कुछ तकलीफ उससे नहीं होती, वो तुरंत सहन कर लेता है। नेक्स्ट, कियता बलेन व्यायामः कर्तव्यः। तो कितने बल से व्यायाम तो करना चाहिए, मगर कितने बल से, कितनी ताकत लगाकर व्यायाम करना चाहिए? अर्ध बलेन व्यायामः कर्तव्य। जो अपनी पावर होती, उतनी अपनी जो शक्ति होती, उसकी आधी शक्ति का ही व्यायाम करने के लिए यूज करना है, पूरी शक्ति लगाकर व्यायाम नहीं करना है, नहीं तो क्या होता है, वो आदमी खत्म हो सकता है। अर्ध बलस्य लक्षणम की, मतलब आधे बल का लक्षण क्या है? आधा बल मतलब हमारी जो शक्ति होती है, हमारा जो बल होता है, पावर होती है, उसका आधा बल जो होता है उसे हम कैसे समझाए, कैसे बताए, किस भाषा में समझा सकते हैं? तो उसका आंसर है यदा, उसका आंसर है यदा जब हृदिस्थ अनस्थितः वायु, हृदय में स्थित, हमारे जो हृदय में जो स्थित मतलब ठहरा हुआ जो अनस्थित, जो स्थित नहीं वायु, क्योंकि वायु हमारे जो अंदर वायु हमेशा इधर उधर घूमते रहता है, वह वायु जब वक्त्रम प्रपद्यते, जब वो मुख में आता है, तद अर्धबलस्य लक्षणम, वही आधे बल का लक्षण है। वक्त्रम मतलब मुख में आना, मतलब अंदर का, अंदर की हवा बाहर आना, क्योंकि उसी लिए, उसके लिए भी ताकत ही लगती है ना, तो वही आधे बल का लक्षण है। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर थ्री, तृतीया विभक्ति ही। ओके, तो हमने यहाँ सीधे आंसर दे दिए हैं। तो यदि आप चैप्टर में देखोगे तो आपको फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप यहाँ क्वेश्चन मिलेगा और वहाँ आपको तृतीया विभक्ति यूज करना है, तो हमने ऑलरेडी दे दी है। बलस्य अर्धेन व्यायामः कर्तव्यः, तो जिसे हमने ब्लू कलर से हाईलाइट किया है वो फिलिंग द ब्लैंक्स थी, वहाँ हमने आंसर लिख दिए है। बलस्य अर्धे मतलब आधे बल से व्यायाम करना चाहिए। व्यायामेन सदृशम किंचित स्थौल्यापकर्षणम नास्ति, मतलब व्यायाम के जैसा दूसरा कोई मोटापा दूर करने वाला नहीं है। यदि कोई चाहता है कि मेरा मोटापा दूर हो तो वो क्या करे, व्यायाम करे। नेक्स्ट, विद्या बिना जीवनम नास्ति, विद्या के बिना जीवन नहीं है, लाइफ नहीं है। जिसके पास नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है, वो उसका जीवन व्यर्थ है। नेक्स्ट, सह चरणेन खंजः अस्ति, मतलब वह पैर से, एक पैर से, देखो तृतीय एक वचन है, चरणेन खंज मतलब लंगड़ा, वो एक पैर से लंगड़ा है। नेक्स्ट, सूपकारः नासिकया भोजनम जिघ्रति, सूपकार मतलब जो सब्जी पकाता है वह नासिका है, नाक से भोजन जिघ्रति मतलब खाना सूंघता है। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रश्न निर्माणम। तो हमें यहाँ प्रश्न निर्माण करने, प्रश्न निर्माण के ऊपर हमने काफ़ी सारे वीडियो बनाए, आप प्रश्न निर्माण प्लेलिस्ट में जाकर दे सकते हो। तो प्रश्न निर्माण का एक सिंपल, एक यदि मैं बताऊँ कि कैसे करना था प्रश्न निर्माण, जिस शब्द के नीचे अंडरलाइन होता है उस शब्द को हटाकर उसकी जगह पर वह शब्द जिस विभक्ति में, जिस लिंग में, जिस वचन में है, वही सेम किम सर्वनाम हम यूज करना है। जैसे देखिए शरीरस्य, षष्ठी एक वचन है तो कस्य, अरयः, अरयः इकारांत शब्द है, प्रथमा बहुवचन है इसलिए कह कौ के, तो यहाँ के आया है। आत्महितैषी भी तृतीया बहुवचन है तो कई ही, और पुल्लिंग शब्द इसलिए कई ही आया। विरुद्धम कीदृशम, अभी विरुद्ध, इसलिए आप क्या कीजिए, वो प्रश्न निर्माण का वीडियो देख लीजिए, तो उसमें विशेषण के लिए कैसे यूज़ करते हैं, क्या करते हैं, हमने सब वह डिटेल में समझाया। विरुद्ध में विशेषण है इसलिए कीदृशम यूज़ किया गया। गात्राणाम षष्ठी बहुवचन इसलिए केशाम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर अ, तो श्लोकस्य भावार्थः, यहाँ श्लोक नंबर सिक्स दिया है, तो आपको यहाँ भावार्थ लिखना होता है। भावार्थ का मतलब होता है उस श्लोक को sanskrit में अपने शब्दों में लिखना होता है, उस श्लोक का जो मीनिंग होता है वह अपने शब्दों में लिखना होता है कि उस श्लोक को क्या कहना है। तो हमने ऑलरेडी यहाँ दिया है, और ये, अ, फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप ही, भावार्थ मतलब आपको कुछ पूरा लिखना नहीं होता है, फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप ही है। तो हमने यहाँ दिया है, आप वो देख लीजिए, मैं पढ़ लेता हूँ। वैनतेस्य समीपे उरगाः न उपसर्पन्ति, मतलब गरुड़ के नज़दीक उरगाः सांप नहीं जाते हैं। एवं एवं इसी तरह से व्यायामिनः जनस्य समीपम, जो व्यायाम करता है उस व्यक्ति के पास, उन व्यक्तियों के पास व्याधयः न गच्छन्ति, बीमारियां नहीं जाती, जो बीमारी होती वो नहीं जाती है। व्यायामः वयोरूपगुणहीनम अपि जनम सुदर्शनम करोति, और जो व्यायाम करता है, जो बहुत ही बूढ़ा दिखता है या जो दिखने में अच्छा नहीं, उसे भी वो सुंदर बना देता है, तो इसलिए व्यायाम करना चाहिए। इस तरह से इसका भावार्थ है। क्वेश्चन नंबर फाइव, व्यायाम से लाभः। तो आपको यहाँ एक छोटा सा अनुच्छेद लिखना है, पांच सेंटेंस का हमने दिया है, तो चलिए मैं पढ़ लेता हूँ।
व्यायामेन स्वास्थ्यं सम्यक भवति, व्यायाम से स्वास्थ्य अच्छा होता है। तथा च आयु वर्धते, और एज भी बढ़ती है, मतलब यदि आप बीमार नहीं पड़ोगे तो कोई भी बीमार नहीं पड़ेगा तो उसकी एज अच्छी रहती है और वो अच्छा जीता है। यह प्रतिदिनं व्यायामं करोति तस्य आरोग्यं पाचन क्रिया च सम्यक तिष्ठतः, और जो प्रतिदिन व्यायाम करता है तस्य आरोग्यम, उसका आरोग्य और पाचन क्रिया अच्छी तरह से रहती है। मनसः शक्ति प्रवर्धते, और मन की शक्ति, मन का मतलब सामर्थ्य बढ़ता है। तथा च सकारात्मक विचार अपि वर्धते, व्यायाम से पॉजिटिव थिंकिंग भी बढ़ती है। गात्राणां सुविभक्तता व्यायामेन संभवति, मतलब हमारी जो बॉडी है वो बहुत ही अच्छी दिखती है, ठीक है, मतलब मोटापा नहीं आता है। अतः सर्वैः प्रतिदिनं व्यायामः करणीयः, इसलिए सभी ने व्यायाम करना चाहिए। कैसे करना चाहिए? प्रतिदिनं, हर रोज करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यथा निर्देशम उत्तरत, तो आपको जिस तरह से निर्देश दिया है उस तरह से उत्तर देना है। तो क्वेश्चन पढ़ते तो हमें पता चलेगा कि क्या हमें निर्देश मतलब क्या बताया, क्या पहचानना है। क तत्कृत्वा तु सुखम देहम अत्र विशेषण पदम किम, तो हमें यहाँ विशेषण पद पहचानना है। तो विशेषण कैसे पहचानते हैं? जो डिस्क्राइब करता है उसे विशेषण कहते हैं, जो विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। तो सुखम देहम, देह कैसा है? सुखम, सुखी देह, तो सुखम हुआ विशेषण। नेक्स्ट, व्याधयः नोपसर्पन्ति वैनतेयम इव उरगाः, अस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किम, तो यह क्रियापद पहचानना है, तो क्रियापद क्या है? उपसर्पन्ति है। नेक्स्ट, पुंभिः आत्महितैषिभिः अत्र पुरुषैः इत्यर्थे किं पदं प्रयुक्तं, तो यहाँ पूछा गया कि पुरुष इस शब्द के लिए कौन सा पद यूज किया गया है, तो पुंभिः, यह पुरुष का सिमिलर वर्ड है। नेक्स्ट, दीप्ताग्नित्वम अनालस्यम स्थिरत्वम लाघवम मृजा इति वाक्यात् गौरवम इति पदस्य विपरीतार्थकं पदं चित्वा लिखत। तो हमें क्या करना है? गौरवम इसका अपोजिट वर्ड पहचानना है, तो क्या है? लाघवम। नेक्स्ट, न च अस्ति सदृशं तेन किंचित स्थौल्यापकर्षणम, अस्मिन् वाक्ये तेन इति सर्वनाम पदं कस्मै प्रयुक्तं। तो यहाँ पूछा गया कि इस सेंटेंस में जो तेन ये जो सर्वनाम है ये किसके लिए यूज किया गया है। यदि हम चैप्टर पढ़ेंगे, श्लोक पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा कि तेन शब्द व्यायाम शब्द के लिए यूज किया गया है, तो व्यायामेन। क्वेश्चन सिक्स अ अव्ययानि, तो यहाँ भी हमने आंसर दिए हैं, आपको अव्यय फील करना है, हमने यहाँ सीधे आंसर दे दिए हैं। सर्वदा व्यायामः कर्तव्यः, सर्वदा मतलब हमेशा, हमेशा व्यायाम करना चाहिए। नेक्स्ट, यदा मनुष्य, यदा मतलब जब, यदा मनुष्य सम्यक रूपेण व्यायामं करोति तदा सः सदा स्वस्थ तिष्ठति। जब इंसान, यदा मतलब जब, सदा मतलब हमेशा, जब इंसान अच्छी तरह से व्यायाम करता है तो वो हमेशा के लिए स्वस्थ रहता है, मतलब उसकी हेल्दी लाइफ रहती है। नेक्स्ट, व्यायामेन असुंदराः अपि सुंदराः भवन्ति, अपि मतलब भी, अल्सो, तो व्यायाम से जो असुंदर मतलब जो सुंदर न दिखने वाला व्यक्ति वो भी सुंदर दिख जाता है, दिखता है। नेक्स्ट, व्यायामिनः जनस्य सकाशं वार्धक्यं सहसा न आयाति। सहसा मतलब अचानक, तो जो व्यायाम करता है उसके पास, सकाश मतलब नजदीक, वार्धक्य मतलब बुढ़ापा अचानक नहीं आता है, ठीक है। नेक्स्ट, व्यायामेन सदृशम किंचित स्थौल्यापकर्षणं नास्ति। सदृश मतलब जैसा, मतलब व्यायाम के जैसा दूसरा कोई भी मोटापा दूर करने वाला नहीं है। व्यायामं समीक्ष्य एव कर्तव्यम अन्यथा व्याधयः आयान्ति। मतलब अन्यथा, अन्यथा का मतलब होता है नहीं तो, मतलब व्यायाम देखकर ही करना चाहिए, नहीं तो बीमारियां आ जाती है। मतलब क्या होता है कि मेरी उम्र क्या है, मैं कितना बड़ा हूँ, मेरा शरीर कैसा है, उस हिसाब से ही व्यायाम करना चाहिए। कुछ किसी तरह का भी व्यायाम नहीं करना चाहिए, सोच समझकर, और हमारे बॉडी के लिए, हमारे शरीर के लिए जो व्यायाम अच्छा रहेगा वही व्यायाम करना चाहिए, नहीं तो बीमारी आ जाती है। नेक्स्ट, आ कर्मवाच्यम कर्तृवाच्यम। तो आपको यहाँ क्या करना है, पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस। तो कर्मवाच्य मतलब पैसिव वॉइस, कर्तृवाच्य मतलब एक्टिव वॉइस, मतलब कर्तरी कर्मणि प्रयोग की तरह है। तो इसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप वाच्य परिवर्तनम प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको वहाँ बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगे। वाच्य परिवर्तन कहो या कर्तृकर्मणि प्रयोग कहो, सेम है। तो यहाँ इसलिए हम अभी यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, मैं सिर्फ पढ़ने वाला हूँ, क्योंकि इसके ऊपर मतलब कर्तृकर्मणि कैसे करते हैं इसके ऊपर हमने बहुत सारी वीडियो बनाए हैं, आप वो देख सकते हो। मैं सिर्फ सेंटेंस पढ़ लेता हूँ। बलवता विरुद्धमपि भोजनम पच्यते, उसका आंसर है बलवान विरुद्धमपि भोजनम पचति। नेक्स्ट, जनैः व्यायामेन कांतिः लभ्यते, उसका आंसर है जनाः व्यायामेन कांतिं लभन्ते। नेक्स्ट, मोहनेन पाठः पठ्यते, मोहनः पाठं पठति। नेक्स्ट, लतया गीतं गीयते, लता गीतं गायति। ओके, यहाँ तीन के बाद तुरंत पाँच आ चुका है, ठीक है, आपको वो समझ लेना है, तीन के बाद चार है, नंबर का प्रॉब्लम हो। क्वेश्चन नंबर सेवन, आपको यहाँ प्रकृति प्रत्यय मतलब शब्द और प्रत्यय पहचानना है कि कौन सा शब्द है वहाँ कौन सा प्रत्यय। तो प्रत्यय की प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको वहाँ प्रत्यय के ऊपर बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगे, इसलिए हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, मैं सिर्फ बताने वाला हूँ। पथ्यतमः, यहाँ पथ्य शब्द है और तमप ये प्रत्यय है। सहिष्णुता सहिष्णु शब्द है, तल प्रत्यय। अग्नित्वम अग्नि शब्द है, त्व प्रत्यय है। स्थिरत्वम स्थिर शब्द है, त्व प्रत्यय। लाघवम लघु और प्रत्यय है अन प्रत्यय है। तो प्रत्यय के ऊपर हमने वीडियो बनाए हैं, वहाँ डिटेल में समझाया गया है, आपको देख सकते हो। अभी नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सेवंथ आ, प्रश्न नंबर सेवंथ आ, ये पुराने बुक का क्वेश्चन है इसलिए मैं पढ़ लेता हूँ। जो न्यू बुक है उसमें ये क्वेश्चन नहीं है। कर्तव्य क्रू प्लस तव्यत, भोजनम भुज प्लस ल्यूट, ल्यूट प्रत्यय है। आस्थितः आ ये उपसर्ग है, स्था धातु एक त प्रत्यय। स्मृतः स्मृ धातु त प्रत्यय। समीक्ष सम प्लस ईक्ष, ईक्ष धातु है, सम ये उपसर्ग है, ल्यप प्रत्यय है। आक्रम्य आ प्लस क्रम, आ ये उपसर्ग है, क्रम ये धातु है, लेप प्रत्यय। जननम, जन धातु है, लुट प्रत्यय है, ठीक है। तो न्यू बुक में यह क्वेश्चन नहीं है, पुराने बुक में, इसलिए हमने यहाँ दे दिया है, क्योंकि किसी के पास पुरानी बुक होगी तो उसके लिए आसानी हो जाएगी। तो इस तरह से आज हमने चैप्टर थर्ड के question answer समझ लिए हैं और आगे भी हम बहुत सारे वीडियो बनाने वाले हैं। तो आप क्या कीजिए, चैप्टर की प्लेलिस्ट जो आपका क्लास है 10th class, वह चैप्टर की प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपको वह बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।